हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। इस वीडियो में हम सब जानेंगे nick name of famous personalities of India, यानी भारत के प्रमुख व्यक्ति के उपनाम, जिसको निक नेम भी आप सब बोल सकते हैं। तो ये वाला जो टॉपिक है ये bpsc और UPSC EPFO के एस्पिरेंट के लिए नहीं है, स्टूडेंट के लिए नहीं है। ये वैसे स्टूडेंट के लिए है ये वाला वीडियो जो बिहार पुलिस की तैयारी करते हैं, railways की तैयारी करते हैं, ठीक है। आ, इन सब के एग्जाम में इससे, इस टॉपिक से प्रश्न आते हैं और आते रहेंगे, ठीक है। तो देखिए एक एक करके शुरुआत करते हैं। और ये static GK का टॉपिक नंबर 29 है। तो 100 टॉपिक फिक्स GK का टॉपिक नंबर 29 में आप सबका स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। पर इससे पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। एक सेकेंड लगता है, कोई भी उसमें रुपए खर्च नहीं होता है और हमारा पॉजिटिविटी जो होता है वो बढ़ जाता है अगर आप सब्सक्राइब कर देते हैं, ठीक है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की, जो कि है nick name of famous personalities of India. तो फर्स्ट नंबर है सी राजगोपालाचारी। तो गांधी जी द्वारा इन्हें कॉन्साइंस कीपेक नाम दिया था, इन्हें राजा जी भी कहा जाता था और ये भारत के आखिरी गवर्नर जनरल थे, ठीक है। तो ये दो नाम आप याद रखेंगे, कंसाइन कीपेक और राजा जी। आगे बढ़ते हैं, चलिए सेकेंड नंबर हम सब देखते हैं। तो हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी, तो इन्हें फादर ऑफ नेशन बोला जाता है, यानी राष्ट्रपिता, ये अभी मैं तुरंत बता ही दिया। और इन्हें राष्ट्रपिता की उपाधि सुभाष चंद्र बोस जी ने कहा था, ठीक है। उसके बाद महात्मा गांधी जी का एक और नाम है बापू। फिर महात्मा, महात्मा किन्होंने कहा था? तो रविंद्रनाथ टैगोर जी ने कहा था और इन्हें संत ऑफ साबरमती भी बोलते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, थर्ड नंबर देखते हैं। चलिए नेक्स्ट है आपका खान अब्दुल गफ्फार खान। इन्हें फ्रंटियर गांधी या सरहदी गांधी भी कहा जाता है। इनका एक और नाम है बादशाह खान। ये नॉन इंडियन पर्सन थे जिन्हें भारत रत्न मिला। सरहदी गांधी इनके दोस्त अमीर चंद्र बामवाल ने दिया था, ठीक है। फोर्थ नंबर है दादा भाई नौरोजी। इन्हें grand old man of India कहा जाता है, ठीक है। चलिए फिफ्थ नंबर देखते हैं। फाइव नंबर है वाल्मीकि। इन्होंने रामायण भी लिखी, इन्हें आदि कवि कहा जाता है। ये डाकू रत्नाकर के नाम से भी प्रसिद्ध है, ठीक है। सिक्स नंबर है नागार्जुन। ये बुद्धिस्ट प्रचारक थे, यानी बौद्ध धर्म के प्रचारक थे। इन्हें आइंस्टाइन ऑफ इंडिया कहा जाता था, ठीक है, आइंस्टीन ऑफ इंडिया, ठीक है। आइंस्टीन आपको पता है बहुत बड़े वैज्ञानिक थे। चलिए सेवन नंबर है सलीम अली। तो सलीम अली को bird, bird man of India बोलते हैं और सलीम अली नेशनल पार्क भी है इनके नाम पे, ठीक है। तो सलीम अली को क्या बोलते हैं? बर्ड मैन ऑफ इंडिया, ठीक है। चलिए एट नंबर देखते हैं। चलिए एट नंबर है लाल बहादुर शास्त्री। इन्हें मैन ऑफ पीस यानी शांति पुरुष कहा जाता है। जय जवान और जय किसान का नारा इन्होंने ही दिया था। इन्हें भारत रत्न 1966 में दिया गया था, ठीक है। नाइन्थ नंबर है जवाहरलाल नेहरू, हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री। इन्हें प्यार से चाचा बुलाते हैं और पंडित भी बुलाते हैं, ठीक है। चलिए टेन नंबर देखते हैं हम सब।
चलिए टेन नंबर हम सब देखते हैं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन्हें देश रत्न या आजाद शत्रु, इन्हें ये नाम गांधी जी ने दिया था, ठीक है। चलिए इलेवेंथ नंबर है राम मोहन रॉय, राजा इन्हें अकबर द्वितीय ने कहा था, इसलिए इन्हें राजा राम मोहन रॉय कहा जाता है। इन्हें भारत में पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है। इन्होंने सती प्रथा बंद करवाया था, ठीक है, बंद किया था या बंद करवाया था, एक ही बात हुआ। और इन्हें राजा की उपाधि किसने दी थी, तो अकबर द्वितीय ने। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम सब ट्वेल्व नंबर दयानंद सरस्वती, इन्हें भारत का मार्टिन लूथर किंग कहा जाता है। अगर आप मार्टिन लूथर किंग के बारे में नहीं पढ़े हैं तो मैं आपको किसी एक वीडियो में पढ़ा दूंगा, ठीक है। काफ़ी अच्छा स्टोरी है और इनके बारे में काफ़ी सारे बुक्स भी हैं तो आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। मैं रिकमेंड कर दूंगा, किसी एक वीडियो में बता दूंगा कौन कौन सी बुक आप सबको पढ़नी चाहिए। चलिए थर्टीन नंबर है मदर मैरी टेरेसा, जन्म इनका मैसेडोनिया में हुआ था, इन्हें मदर कहा जाता है और संत ऑफ द गटर्स, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम सब। इन्हें संत ऑफ द गटर्स क्यों बोला जाता है, क्योंकि इन्होंने हर एक बेघर लोगों की सहायता की है, जो गरीब हैं, जिनके पास कुछ नहीं था, तो उनकी सहायता की है, तो इसलिए इन्हें संत ऑफ द गटर्स बोलते हैं। चलिए फोर्टीन नंबर देखते हैं हम सब। चलिए फोर्टीन नंबर है सुभाष चंद्र बोस, इन्हें नेताजी बोला जाता है और पैट्रियोट ऑफ पैट्रियोट्स भी बोला जाता है, यानी देशभक्त का देशभक्त, यह गांधी जी द्वारा कहा गया था, ठीक है। इन्होंने दो नारा दिया था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा और जय हिंद, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, फिफ्टीन नंबर देखते हैं। नेक्स्ट है आपका फिफ्टीन नंबर सरदार वल्लभ भाई पटेल, तो इन्हें strong iron man of India कहा जाता है, हिंदी में बोलेंगे लौह पुरुष, ठीक है। इन्हें बिस्मार्क ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। ये भारत के पहले उप प्रधानमंत्री थे, ठीक है। सिक्सटीन नंबर है पीटी उषा, तो इन्हें पियोली एक्सप्रेस कहा जाता है, क्योंकि ये एक धावक थी तो इसलिए ऐसा कहा जाता है। उड़न परी भी इन्हीं का नाम है और इन्हें गोल्डन गर्ल भी बोला जाता है, ठीक है, यानी पीटी उषा हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, सेवनटीन देखते हैं हम सब। चलिए सेवनटीन नंबर है आपका रविंद्रनाथ टैगोर, इन्हें विश्व कवि, कवि गुरु और गुरुदेव तीनों बोला जाता है। उन्नीस सौ पंद्रह में इन्हें नाइटहुड की उपाधि दी गई है, ठीक है। ये नाइटहुड की उपाधि ब्रिटेन के द्वारा दिया जाता है, ठीक है। एटीन नंबर है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, इन्हें साहित्य सम्राट कहा जाता है। नाइनटीन नंबर है चाणक्य, इन्हें मैकियावेली ऑफ इंडिया कहा जाता है। चलिए ट्वेंटी नंबर देखते हैं। ट्वेंटी नंबर है लॉर्ड बुद्धा, इन्हें सिद्धार्थ गौतम कहा जाता है, इन्हें एनलाइटेंड वन भी कहा जाता है, इन्हें लाइट ऑफ एशिया भी कहा जाता है, इन्हें शाक्य मुनि भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये चार नाम आप याद रखेंगे। ट्वेंटी वन है ध्यानचंद, ठीक है, तो ध्यानचंद्र है, चांद नहीं, ध्यानचंद्र को हॉकी का जादूगर बोलते हैं, ठीक है। ये तो हर एक बच्चे को पता होगा। और इन्हीं के जन्मदिन के अवसर पर जो कि उनतीस अगस्त को होता है, इस दिन राष्ट्रीय खेल दिवस हम सब मनाते हैं, यानी नेशनल स्पोर्ट्स डे सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। चलिए ट्वेंटी टू नंबर देखते हैं हम सब।
चलिए बाईसवां देखते हैं, टोटल साठ देखना है। तो सरोजिनी नायडू, इन्हें नाइटिंगेल ऑफ इंडिया बोलते हैं, ये महात्मा गांधी जी ने उपाधि दी थी। इन्हें भारत कोकिला रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने कहा था, ठीक है। उसके बाद है ट्वेंटी थ्री लता मंगेशकर, इन्हें नाइटिंगेल ऑफ बॉलीवुड कहा जाता है, इन्हें स्वर कोकिला भी कहा जाता है, इन्हें ज्ञान सरस्वती पीटी भीमसेन जोशी ने कहा था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, मतलब इन्हें ज्ञान सरस्वती पीटी भीमसेन जोशी द्वारा कहा गया था। चलिए ट्वेंटी फोर नंबर देखते हैं हम सब। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है, गुलाज ने लता मंगेशकर जी को महिलाएं तरन्नुम कहा, इन्हें फ्रांस की सरकार ने लीजन ऑफ ऑनर अवार्ड भी दिया था, ठीक है। उसके बाद है ट्वेंटी फोर चंद्रशेखर, तो इन्हें यंग टर्क बोला जाता है। ट्वेंटी फाइव है कपिल देव, इन्हें हरियाणा हरिकेन्स बोला जाता है। कपिल देव की कप्तानी में हम सब पहली बार नाइनटीन एटी थ्री में क्रिकेट का फिफ्टी ओवर वाला वर्ल्ड कप जीते थे, ठीक है। ट्वेंटी सिक्स है सौरभ गांगुली, तो इनके कुछ नाम है, जैसे इन्हें दादा बोला जाता है, प्रिंस ऑफ कलकत्ता बोला जाता है, महाराज बोला जाता है, उसके बाद गॉड ऑफ the off side बोला जाता है, क्योंकि सौरभ गांगुली ऑफ साइड के बहुत बड़े और बहुत स्ट्रांग प्लेयर माने जाते हैं, ठीक है। और काफ़ी शॉर्ट्स आप सब देखे भी होंगे। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, ट्वेंटी सेवन नंबर देखते हैं। सत्ताईसवां है सचिन तेंदुलकर, इन्हें लिटिल मास्टर या मास्टर ब्लास्टर भी बोलते हैं, ठीक है। ट्वेंटी एट है मिल्खा सिंह, इन्हें फ्लाइंग सिख बोलते हैं। इनके ऊपर जो मूवी बनी है भाग मिल्खा भाग, अगर आप नहीं देखें तो मैं रिकमेंड करता हूं आप जरूर देखें, ठीक है। ट्वेंटी नाइन है सैयद ब्रदर्स और सैयद बंधु, ये हिस्ट्री के कुछ आ, हिस्ट्री के ये पात्र हैं। इन्हें king maker of India history कहा जाता है, इंडियन हिस्ट्री कहा जाता है, क्योंकि ये राजा बनाने वाले बंधु के नाम से भी जाने जाते थे, ठीक है। जब मैं इतिहास का क्लास लूंगा ना तो उसमें इनका जिक्र आता है, तो मैं बताऊंगा कि इन्होंने कितने राजा बनाए हैं, ठीक है। तीन से चार राजा इन्होंने बनाए हैं अपने दम पर। चलिए थर्टी है इंदिरा गांधी, तो ये हमारे पहले महिला प्रधानमंत्री थी, जिनके समय में, जिनके कार्यकाल के दौरान बांग्लादेश को आज़ादी मिली थी सोलह दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को, जो कि पाकिस्तान का एक हिस्सा था जिसको पूर्वी पाकिस्तान बोलते थे, लेकिन अब वह एक स्वतंत्र कंट्री है जिसको बांग्लादेश के नाम से जाने जाना जाता है, जिसकी प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना है और यहाँ की मुद्रा का नाम टका है और यहाँ का कैपिटल क्या है, ढाका, ठीक है। तो इंदिरा गांधी जी को क्या कहा जाता है, आयरन लेडी ऑफ इंडिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए थर्टी वन है तांगुतरी प्रकाशम तुल, इन्हें आंध्र केसरी कहा जाता है, इन्हें आयरन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। ये आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री थे, ठीक है। थर्टी टू है लाला लाजपत राय, इन्हें पंजाब केसरी कहा जाता है और लाइन ऑफ पंजाब भी कहा जाता है, ठीक है। थर्टी थ्री है बाल गंगाधर तिलक, इन्हें लोकमान कहा जाता है, लोकमान बाल गंगाधर तिलक हम सब बोलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए थर्टी फोर नंबर देखते हैं हम सब। महात्मा गांधी ने इन्हें the maker of modern India भी कहा था, ठीक है। चलिए अब थर्टी फोर है श्री कृष्ण सिंह सिन्हा, इन्हें बिहार केसरी कहा जाता है। थर्टी फाइव है जैन उल अबिदीन, इन्हें अकबर ऑफ कश्मीर कहा जाता है। नेक्स्ट बढ़ते हैं थर्टी सिक्स देखते हैं।
थर्टी सिक्स नंबर है सी एन अन्नादुरई, इन्हें अन्ना कहा जाता है। थर्टी सेवन है जगजीवन राम, इन्हें बाबूजी बोला जाता है। थर्टी एट है शेख मुजीबुर रहमान, इन्हें बंग बंधु कहा जाता है और इन्हीं की अभी जो बेटी है शेख हसीना, ये बांग्लादेश की अभी प्राइम मिनिस्टर है, ठीक है। थर्टी नाइन है भगत सिंह, शहीद आजम और शहीद इन्हें कहा जाता है। फोर्टी है चार्लेस फ्री एंड्रयूज, इन्हें दीन बंधु कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अभी ट्वेंटी पर्सनालिटीज और बचे हुए हैं, ट्वेंटी या ट्वेंटी वन ऐसे। चलिए फोर्टी वन नंबर है चितरंजन दास, इन्हें देशबंधु कहा जाता है। फोर्टी टू है जतीन्द्र मोहन सेन गुप्ता, इन्हें देशप्रिया के नाम से जाना जाता है। फोर्टी थ्री है रविशंकर महाराज, इन्हें फादर ऑफ गुजरात कहा जाता है। फोर्टी फोर है लॉर्ड रिपन, इन्हें father of local self government कहा जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फोर्टी फाइव नंबर देखते हैं। चलिए नेक्स्ट है आपका फोर्टी फाइव नंबर तुषार कांति घोष, इन्हें grand old man of India in journalism कहा जाता है। फोर्टी सिक्स है धुंधी राज गोविंद फाल्का, इन्हें फादर ऑफ इंडियन सिनेमा, इन्होंने पहली फिल्म राजा हरिश्चंद्र बनाई थी, ठीक है, जो कि उन्नीस सौ तेरह में रिलीज हुई थी और ये कठपुतली पे आधारित पिक्चर थी, ठीक है। उसके बाद प्रथम बोलती फिल्म आलम आरा आई थी जो कि उन्नीस सौ बत्तीस में रिलीज हुई थी, ठीक है, तो इसे भी आप याद रखें। फोर्टी सेवन है कुप्पी अली वेंकटप्पा पुतप्पा, इन्हें कुवेंपु कहा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कुपाली वेंकटप्पा पुतप्पा को पहले कन्नड़ थे जिन्हें ज्ञानपीठ अवार्ड मिला था, ठीक है, तो ये भी आप याद रखेंगे। फोर्टी एट है जयप्रकाश नारायण, इन्हें जेपी या लोकनायक बोलते हैं। फोर्टी नाइन है पीटी मदन मोहन मालवीय, इन्हें महामान्य प्रिंस ऑफ बेगर्स कहा जाता है। महात्मा गांधी ने इन्हें पता स्मरण तथा देवता पुरुष कहा था, ठीक है, तो ये तीन नाम आप याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। सेशन अच्छी लग रही हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, ठीक है। फिफ्टी है टीपू सुल्तान, टाइगर ऑफ मैसूर इन्हें बोला जाता है। फिफ्टी वन है समुद्रगुप्त, इन्हें नेपोलियन ऑफ इंडिया बोलते हैं। फिफ्टी टू है अमीर खुसरो, इन्हें वॉइस ऑफ इंडिया और पैरोट पैरेट ऑफ इंडिया बोलते हैं, ठीक है। इन्हें टूटी ए हिंद भी बोला जाता है, ठीक है। इन्हें फादर ऑफ कवाली कहा जाता है। कवाली जो एक सॉन्ग है, मतलब एक सॉन्ग का प्रकार होता है, आप सब सुने भी होंगे बहुत सारे कवाली। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए कुछ और पर्सनालिटीज को देखते हैं हम सब। फिफ्टी थ्री है शाहजहां, इन्हें प्रिंस ऑफ बिल्डर्स बोला जाता है। फिफ्टी फोर है मोहम्मद बिन तुगलक, इन्हें प्रिंस ऑफ मनी एरा बोला जाता है। फिफ्टी फाइव है मोहम्मद अली जिन्ना, इन्हें क्वाड आई आजम और बाबा आई क्वाम कहा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए फिफ्टी सिक्स नंबर हम सब देखते हैं। फिफ्टी सिक्स है पुरुषोत्तम दास टंडन, इन्हें राजा श्री, इन्हें उत्तर प्रदेश का गांधी कहते हैं। फिफ्टी सेवन है कालिदास, इन्हें शेक्सपियर ऑफ इंडिया कहा जाता है। फिफ्टी एट है एल टी कौल राजेंद्र सिंह, इन्हें स्पैरो कहा जाता है। फिफ्टी नाइन है चौधरी देवी लाल, इन्हें ताऊ या जननायक बोलते हैं, ठीक है।
सिक्सटी है एम एस गोलवालकर, इन्हें गुरुजी बोला जाता है। और आखिरी है इस वीडियो का 61 शेख अब्दुल्ला, इन्हें शेरी कश्मीर बोला जाता है। तो ये थे भारत के प्रमुख प्रसिद्ध व्यक्ति जिसके कुछ निकनेम्स बोल सकते हैं, ठीक है। विराट कोहली के जैसे निकनेम चीकू है, ठीक है, तो उसी प्रकार से निकनेम, पर विराट कोहली के निकनेम एग्जाम में नहीं आने वाले हैं। एग्जाम में इस वीडियो में जो जो थे वही आने वाले हैं, ठीक है। तो आप इस इकसठ को अच्छे से याद कर लें, क्योंकि ये static GK का जो मैं पोर्शन शुरू किया हूँ इसमें सौ टॉपिक मैं ऐसा डिस्कस करने वाला हूँ जो कि आपके एग्जाम में उससे क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, ठीक है। चाहे पीसीएस लेवल का एग्जाम दें या फिर आप दरोगा का दें, बिहार पुलिस का दें, railways का दें, एसएससी का दें, उसमें पूछना ही पूछना है। आप नेशनल पार्क याद करेंगे, मान लेते हैं bpsc में नहीं पूछेगा, लेकिन एसएससी का अगर आप एग्जाम देंगे तो उसमें पूछेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से जितने भी आ, मैं टॉपिक इसमें क्रिएट कर रहा हूं, टोटल मिला के सौ टॉपिक डिस्कस करेंगे। ये तो टॉपिक नंबर 29 ही अभी खत्म हुआ है, तो अभी और भी बहुत सारे टॉपिक बचे हुए हैं, तो आप देखिए। चलिए आप फिलहाल इस वीडियो का अंत करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। और एक वैकेंसी आई हुई है बिहार पुलिस की, उसके ऊपर मैं जल्दी वीडियो लाने वाला हूं, तो आप सब बने रहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे मेहनत को थोड़ा सा अप्रिशिएट करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मैं आप सबके लिए ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो हमेशा लेते आऊँगा, ठीक है। और करंट अफेयर्स जैसा कि आप सबको पता है शुरू हो चुका है हमारे चैनल पे ग्यारह जून दो हज़ार तेईस से, यानी आज से, जिसका वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है। सुबह आपको सात से आठ के बीच करंट अफेयर्स का डेली वीडियो मिल जाएगा। दस क्वेश्चन, ये दस क्वेश्चन आपको करना ही करना है, ठीक है। मेरे एक्सपीरियंस के बेसिस पे ये क्वेश्चन को रेडी किया जाता है ताकि आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा मदद कर सके, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take care.